बड़े दिनों के बाद आपके लिए एक परफेक्ट टाइप का gcam लेके आया हूँ। सिर्फ एक नहीं, यहाँ पे दो है, दोनों के टेस्ट थोड़े अलग अलग है क्योंकि हर यूजर्स का थोड़ा टेस्ट अलग होता है। तो अपने हिसाब से यहाँ पे एक gcam को रख लेना और दूसरे को आप अनइंस्टॉल कर देना या फिर आप दोनों को यूज कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी अच्छे खासे फीचर्स, कस्टमाइजेशन और काफ़ी अच्छा कैमरा क्वालिटी का आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा और gcam से आपके फ़ोन की जो फोटोग्राफी है ना वो थोड़ी नेक्स्ट लेवल जा सकती है। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़े बहुत सैंपल भी दिखाऊंगा और इसे यूज कैसे करना है, क्या क्या आपको सेटिंग यहाँ पे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। और आपके पास रेडमी का Note 10 Pro या Pro Max है तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो लोग भी इस कैमरे का बेनिफिट ले सकें। आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि मैं यहाँ पे स्टॉक MIUI का रोम यूज कर रहा हूँ, जिसका वीडियो मैंने आपको कुछ दिन पहले दिया था। आप चाहो तो इसे कस्टम रोम के ऊपर भी डाल सकते हो, लेकिन हाँ सिर्फ और सिर्फ रेडमी के Note 10 Pro और Pro Max यूजर्स के लिए ये वाला अपडेट होने वाला है। दूसरे डिवाइस में ठीक से काम करे या ना करे ये अलग बात है, आप ट्राई कर लेना, लेकिन ये स्पेशली मोड किया गया है हमारे इस डिवाइस के लिए। सबसे पहले जो दो gcam है ना, इन्हें आपको इंस्टॉल करना होगा, लेकिन मैं आपको कैमरा क्वालिटी पहले दिखाता हूँ, उसके बाद पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या कुछ यहाँ पे करना है। इसलिए मैं यहाँ पे दोनों को अनइंस्टॉल है जो फिलहाल कर देता हूँ, ताकि आपको पूरा डिटेल अच्छे से पता चल सके। तो यहाँ पे ये वन एंड टू दोनों हो चुका अनइंस्टॉल। अब आते हैं पहले सैंपल के ऊपर, जो कि मैंने यहाँ पे क्लिक कर रखे हैं, ठीक है। देख सकते हो कई सारे हैं। यहाँ पे आप देखोगे कलर कितने अच्छे आपको देखने को मिलते हैं और डिटेल्स की बात करें तो डिटेल भी काफ़ी अच्छा खासा आपको यहाँ पे दिखाई देता है। अनदर यहाँ पे आप देख सकते हो टू एक्स जूम करने के बाद भी डिटेल्स काफ़ी अच्छे खासे आपको प्रॉपर देखने को मिल रहे होंगे। अनदर यहाँ पे आप देख सकते हो ये थोड़ा अल्ट्रा टाइप का हमारा है, जो अल्ट्रा वाइड वाला है, जो कि काफ़ी अच्छा एरिया कवर कर लेता है और यहाँ पे भी आपको डिटेल काफ़ी अच्छा मिल जाता है। ये हमारा छुटकू फाइव मेगा पिक्सल वाला कैमरा यूज किया गया है, जिसमें इसका भी डिटेल्स काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिलता है। वंस अगेन ये दूसरा कैमरा है, इसमें भी आप देख सकते हो कलर काफ़ी अच्छे खासे हैं, थोड़ा डिफरेंट टाइप का, लेकिन हाँ ये भी देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। यहाँ पे L D R mode on करके मैंने फोटो क्लिक किया है, जहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी डार्क देखने को मिल जाता है और यहाँ पे भी आपको डार्क दिखाई दे रहा होगा। और ये नॉर्मल एल डी आर को ऑफ करने के बाद जहाँ पे आप देख सकते हो फेस के ऊपर डिटेल्स जो है ना वो काफ़ी अच्छे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे जो पोर्ट्रेट इफेक्ट है ना बुके वाला, वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिखाई देता है। तो यहाँ पे ये जो सारे कैमरे के टेस्टिंग है ना भाई, मुझे रियल में काफ़ी प्रॉपर लगे हैं और काफ़ी अच्छे लगे हैं। और यहाँ पे थोड़ा आपको डिफरेंट टाइप का क्वालिटी लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे जो लाइका का मोड दिया गया है ना gcam के अंदर, उसे ऑन करके मैंने यहाँ पे क्लिक किया है, तो थोड़ा डिफरेंट टाइप का आपको इफेक्ट देखने को मिलेगा। लेकिन वहीं पे डिटेल्स की बात करें तो यार डिटेल लाजवाब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, यानी डिटेल के अंदर कोई भी कमी आपको देखने को नहीं मिलती। अनदर यहाँ पे कुछ और डिफरेंट कैमरा जो कि दो कैमरे हैं, उनका मैंने यहाँ पे क्लिक किया है, जहाँ पे आप देख सकते हो कलर टोन हल्का सा थोड़ा डिफरेंट है, येलो टाइप का है, लेकिन हाँ देखने में काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो लगता है। अनदर यहाँ पे उसका बैक कैमरा यूज किया गया है, जहाँ पे यहाँ पे भी आप देख सकते हो इमेज के अंदर शार्पनेस काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और स्किन टोन का कलर भी काफ़ी नेचुरल आपको यहाँ पे दिखाई देता है, जो कि सही लगा। और यह है आउटसाइड का, अभी भाई ठंड का टाइम है तो भाई कोहरा काफ़ी ज़्यादा है, तो क्वालिटी तो उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ काफ़ी सही है, जो कि नॉर्मल क्लिक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये है इसका अल्ट्रा वाइड, जो कि आप देख सकते हो कितना दूर जा चुका है और कितना एरिया ये है जो कवर यहाँ पे कर रहा है, जो कि अच्छा खासा डिटेल के साथ आपको ये इमेज है जो देखने को मिलता है। अनदर ये फिर से दूसरा कैमरे से क्लिक किया हुआ इमेज है और ये है उसका एल डी आर मोड ऑन करने के बाद, यहाँ पे आप देख सकते हो ब्राइटनेस थोड़ा सा डाउन चला जाता है, उसके बाद ये फोटो को क्लिक करता है। तो जो आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे इस तरीके से ऑन करके क्लिक कर सकते हो। तो ये सारे क्वालिटी थे जो कि मुझे रियली में काफ़ी अच्छे लगे हैं। लेकिन अब नज़र डालते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस और कस्टमाइजेशन प्रोसेस के ऊपर, ठीक है। तो दोनों कैमरे का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन पे और टेलीग्राम पे, क्योंकि ये टेलीग्राम पे ही शेयर किया गया था, तो ऐसे मैं ड्राइव पे डाल दूंगा ताकि आप इसका बेनिफिट ले पाओ। तो ये रहा पहला, जिसे आपको इस तरीके से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको बैक होम पे आना है। होम पे आने के बाद यहाँ पे एक कैमरा दिखाई देगा, इसे आपको ओपन करना है। जो भी परमिशन लेता है सारे परमिशन आपको यहाँ पे वन बाई वन दे देना है। परमिशन लेने के बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा ओपन होने में, और आप चाहते हो कि थोड़ा अच्छे तरीके से काम करे तो इसे आप चाहो तो अपने गेम टर्बो के अंदर भी ऐड कर लेना। उसके बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है, मोर पे जाना है आपको। ओपन हो जाने के बाद सेटिंग पे क्लिक करना है, उसके बाद मोर सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है, जो कि थोड़ा सा टाइम लेके ओपन होगा। उसके बाद नीचे आना है जहाँ पे एडिशनल सेटिंग आपको नजर आएगा। एडिशनल सेटिंग के नीचे आपको सबसे टॉप पे दिखाई देगा, बॉटम में नॉट टॉप, जो कि कॉन्फ़िग सेटिंग है। इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा जो कि आपका है जो कॉन्फ़िग सेव, इस पे आना है। कुछ भी चीज़ें यहाँ पे टाइप कर देनी है कुछ इस तरीके से और ओके कर देना है। ओके करने के बाद वापस होम पे फाइल मैनेजर के ऊपर जाएंगे। यहाँ पे दो कॉन्फ़िग दिए गए हैं जो कि आप देख सकते हो, एक पे MIUI लिखा हुआ है और एक पे नहीं लिखा हुआ है। इन दोनों को आप कॉपी कर लो, एक कस्टम के लिए और एक MIUI के लिए। आप किसी का किसी पे भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन आपका क्रैश करता है कैमरा तो आप MIUI के ऊपर MIUI वाला ही यूज करना बेटर रहेगा। इसे आप मूव करो या फिर आप इस तरीके से कॉपी कर लो। इंटरनल पे आओ, एक नया फोल्डर बनेगा जो कि हमारा देखने को मिलेगा एस GCAM, इसे ओपन करना है। यहाँ पे आपको XML दिखाई देगा, इसे ओपन करना है। जो मैंने अभी फाइल का नाम डाला था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देंगे। हो गया। अब आएंगे होम स्क्रीन पे, कैमरे को ओपन करेंगे। यहाँ पे जो शटर के बीच में ब्लैक एरिया, इस पर डबल टैप करेंगे, ये आपका दोनों और तीनों आ गया। अब आपके पास MIUI का रोम है तो आप इसे करके इंपोर्ट कर लो। इंपोर्ट जैसे ही आप करोगे यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जो कि आपका वाइट का है, मैक्रो का है, नाइट का है और यह है LDR और यह है लाइका इफेक्ट्स वगैरह, जो कि आप अपने मर्जी के हिसाब से जो भी आपको टोन अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे ऑप्शन यूज करो और चेंजिंग लाओ। देख सकते हो बैकग्राउंड की क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंट आपको दिखाई दे रहा होगा। अगर मैं इसे ऑफ करता हूँ तो आप देखना फिर से थोड़ा डिफरेंट आपको लुक देखने को मिलेगा। और हाँ, जब भी आप फोटो क्लिक करोगे ये HDR प्रोसेस कर करता है तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आप क्विक हैंड टू हैंड कई सारे फोटोज क्लिक करोगे तो दिक्कत करेगा, तो थोड़ा थोड़ा टाइम देना पड़ेगा जब भी आप फोटो क्लिक करोगे तो। और डिटेल्स वाइज काफ़ी अच्छे आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। वहीं पे अगर अल्ट्रा वाइड पे आना है तो आप अल्ट्रा वाइड पे क्लिक कर दो, स्विच हो जाएगा आपका कैमरा का लेंस और आपको अल्ट्रा वाइड देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे जो चेंज कर सकते हो। अब बारी आती है दूसरे gcam की। तो ये हमारा LMC है, 8.4 वाला है। इसे भी इस तरीके से क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। और हाँ, आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप एक telegram यूजर है ना तो बेटर होगा आप telegram पर जाकर निकालें, क्योंकि जो ओरिजिनल फाइलें शेयर की गई है ना हर एक पोस्ट के साथ, वो सब कुछ मैं शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से आपको सब कुछ मिलेगा। अदरवाइज यहाँ पे जो फाइलें दिखा रहा हूँ ना वही सिर्फ आपको है जो डिस्क्रिप्शन में क्लाउड सर्विस पे देखने को मिलेगा। तो ये कैमरा हो गया। अब हम इसे री ओपन करेंगे, ठीक है। ये जो सेकेंड कैमरा है यहाँ पे ओपन होने के बाद इसे हम अलग अलग जो परमिशन है वो दे देंगे। उसके बाद ये थोड़ी देर में ओपन होगा, डन करेंगे, सेटिंग का आइकन पे टैप करेंगे, मोर पे जाएंगे, थोड़ी देर में सेटिंग ओपन होगा। ओपन हो जाने के बाद इसका कुछ इस तरीके से आपको सेटिंग दिखाई देता है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कॉन्फ़िग सेटिंग, इसे ओपन करना है, सेव के ऊपर आना है, यहाँ पे फिर से हम कुछ और नाम टाइप कर देंगे और यस कर देंगे। वापस ये होम पे आएंगे, अपने फाइल मैनेजर के ऊपर जाएंगे, जहाँ पे आपने फाइल को डाउनलोड करके रखा है वहाँ पे आपको ब्राउज करना है। तो इसके लिए सिर्फ एक ही है जो फाइल दिया गया है जो कि आपको देखने को मिल जाता है, ये है LMC का। इसे हम यहाँ पे चाहो तो कॉपी या आप मूव कर लो, अरे फेवरेट हो गया ये, ठीक है, ये कॉपी। उसके बाद इंटरनल में इसके नाम से एक आपका फोल्डर बना होगा जो कि आप देख सकते हो LMC 8.4। इसे ओपन करेंगे, जो हमने फाइल सेव किया था यहीं पे दिखाई दे रहा है, तो यहीं पे हम इसे पेस्ट कर देंगे। वापस से होम पे कैमरे को री ओपन करेंगे, यहाँ पे ब्लैक एरिया के बीच में डबल टैप करेंगे, यहाँ पे आ गया जो कि एक मैंने मूव किया और एक मैंने सेव किया था। इस तरीके से इसे भी हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। इंपोर्ट करते ही यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा नाइट का, मैक्रो का, डे का, वाइट का। और यहाँ पे LDR जो कि आपका थोड़ा डार्क साइड में फोटो क्लिक करेगा, ये लाइका का है। और ये HD रेंट है जिसमें आपको और ज़्यादा डिटेल देखने को मिलेगा। तो आपको अगर ये अच्छा लगता है तो इसे आप एक्टिवेट कर लेना, अदरवाइज सिंपली आप इसे जो ऑफ कर लेना। और इसमें भी जब भी आप फोटो क्लिक करोगे तो भाई ये थोड़ा सा टाइम लेता है, HDR process complete करता है। तो क्लिक करते अगर आप यहाँ पे स्विच करोगे तो यहाँ पे एरर देगा, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा जब तक ये HDR process complete नहीं हो जाता, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब आपका जो आउटपुट रिजल्ट आएगा ना वो भाई रियली में काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। और हर एक फ़ोटो की जो साइज है ना वो काफ़ी अच्छी खासी रहती है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे 6.4 MB का है। तो डिटेल के मामले में आपको कोई भी कमी नहीं मिलेगा किसी भी फोटोज के अंदर, जो कि भाई रियली में काफ़ी मुझे पसंद आया। और यहाँ पे आप देखो 12 MB के आसपास का ये फोटो देखने को मिल रहा है। आप चेक करो और बताओ मुझे कि ये कैमरे का जो आउटपुट है दोनों का कैसा आपको लगा। और समटाइम ये क्रैश करता है आउटडोर वगैरह में ना, तो लॉन्ग प्रेस करो इसके ऊपर और यहाँ पे डेटा क्लीन करके और फिर से आप है जो इसके फाइल को रीअप्लाई कर लेना, आपका काम करने लग जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही सा था। और ये लेटेस्ट MIUI software पे टेस्ट किया हुआ GCAM है, तो अगर काम करता है, पसंद आता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। और कस्टम रोम अगर आप यूज करना पसंद करते हो तो मेरा एक और चैनल है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, बाय।